और मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मुझे पूर्ण विश्वास है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं RUPESH KUMAR SINGH, आप सभी का हमारे jmd classes में स्वागत है। आप हमारे channel JMD IAS and SSC classes को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि रीजनिंग की जितनी वीडियो अपलोड हो इसकी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। चलिए, आज अब हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं रीजनिंग का, वो हमारा है word formation. इसमें हमें किस टाइप का क्वेश्चन आएगा, जैसे ये हमारे फोर हमारे वर्ड दिए हुए हैं, इसमें चार हमारे जो अल्फ़ाबेट है टी आर पी बी, और पूछ रहा है इस चारों अल्फ़ाबेट में से किस अल्फ़ाबेट को इसमें ऐड करें ताकि इन चारों की क्या हो जाए, मीनिंग आ जाए, यानी चारों मीनिंगफुल हो जाए। यानी यह जो हमारा टी है, आर है, पी है, बी है, हम पहले भी कर सकते हैं, बाद में भी कर सकते हैं। अगर हमारे ऑप्शन में पहले ऐसे मार्क करके फिलिंग द ब्लैंक्स दिया हुआ है तो फिक्स है कि हमें पहले लगाना है। अगर कहीं भी नहीं दिया हुआ है, यानी हम आगे भी लगा सकते हैं और पीछे भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो आप हमने सबसे पहले देखा कि यहाँ पे अगर यह दिया हुआ है I N C H, अगर टी लगाते हैं तो टिंच कोई ऐसा वर्ड नहीं होता है, ठीक है। टीयर मीन्स तो फाड़ना होता है, पर यहाँ टेयर कुछ होता ही नहीं है, टाल्म कुछ होगा ही नहीं। हमने देखा अगर हम आ यहाँ पे पी लगाते हैं, आर लगाते हैं तो रिंच, रियर, रेयर, अब यहाँ पे राल्म कुछ होगा नहीं। पी लगाते हैं तो यहाँ देखिए पिंच, अगर हमने यहाँ पे पी लगा दिया तो पिंच का मतलब होया कोई भी चीज को पिंच करना, चुभाना। पियर, यहाँ हमने पियर लगा दिया तो ये क्या हो जाएगा, नाशपाती, नाशपाती, नाशपाती जो हम लोग खाते हैं। अब यहाँ, यहाँ भी अगर पी लगा देगा तो पेयर मीन्स का मतलब क्या हो जाएगा, जोड़ा। कोई भी हम बोलते हैं पेयरिंग हो रहा है, यानी जोड़ा है। अब यहाँ पी लगा दिया, पाल्म, यानी हमारा क्या हो गया, हथेली, हथेली। तो हमने देखा कि गिवन वर्ड्स में अगर पी को हम हर वर्ड्स में लगा देते हैं तो सारे हमारे क्या हो जा रहे हैं, मीनिंगफुल हो जा रहे हैं। तो ये क्वेश्चन आएगा, इसमें क्या दिक्कत होता है कि बहुत सारे बच्चों को उस वर्ड्स की मीनिंग नहीं पता रहता है। किसी भी वर्ड्स की अगर मीनिंग नहीं पता है तो हमें क्या पता है कि वो मीनिंगफुल है कि नहीं है। इसके लिए हमें क्या करना है, हमारे पास वर्ड्स मीनिंग का एक माइंड में क्या होना चाहिए, एक कलेक्शन होनी चाहिए, एक पूरे बंडल होना चाहिए, ठीक है, एक डिक्शनरी माइंड में फिट होनी चाहिए, ठीक है। अब आगे देखिए, हमें दिया हुआ है P A R M A R C A R. अब इसमें सिंबल दिया हुआ है कि हमें आगे लगाना है, ठीक है, यानी इसके बाद में लगाना है, इन तीन वर्ड्स के बाद में लगाना है, यानी सबसे एंडिंग हमारा जो अल्फ़ाबेट क्या है वो मिसिंग है। अगर इसमें एंडिंग अल्फ़ाबेट इंडिकेट नहीं किया रहता तो हम इस चारों दिए हुए अल्फ़ाबेट में से पहले भी लगा सकते थे और बाद में भी लगा सकते थे। बस हमारा क्या होना चाहिए, मीनिंग्स आना चाहिए। कुछ ऐसे हमारे क्वेश्चन आएंगे कि जिसमें पहले भी लगा सकते हैं और इसी क्वेश्चन में बाद में भी लगा सकते हैं, लेकिन बस उसका मीनिंग आना चाहिए। हमें यह नहीं लिखा हुआ है कि पहले स्टार्टिंग में ही लगाना है या एंडिंग में लगाना है। क्वेश्चन में चार प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। एक क्वेश्चन दिया हुआ है कि कौन से वर्ड्स को ऐड करें कि मीनिंगफुल हो जाए, तो हम पहले भी लगा देंगे तब भी आ जाएगा, लास्ट में लगाएंगे तब भी आ जाएगा। कुछ वर्ड्स में पहले लगा दे, कुछ वर्ड्स में लास्ट में लगाएं तब भी आ जाएगा। अगर क्वेश्चन में मेंशन हो कि प्रीवियस ऐड करना है, यानी पहले ही ऐड करना है, आफ्टर एंड में ऐड करना है तो एंड में ही ऐड करना है, तब हम अपने आप से उसी क्वेश्चन में पहले और एंड्स में एक सिंगल अल्फ़ाबेट को ऐड करके मीनिंग्स नहीं बना सकते, ठीक है। कंडीशन देगा तो हमें कंडीशन के अकॉर्डिंग करना है, और कंडीशन नहीं दिया हुआ है तो हम सेम एक ही वर्ड्स को आगे भी लगा सकते हैं तो मीनिंगफुल हो जाएगा, या पीछे भी लगा देंगे तब भी मीनिंगफुल हो जाएगा, ठीक है। हमने यहाँ क्या किया, हमने इस टी को लिया। अब यहाँ टी लिखते हैं तो पार्ट, पार्ट का मतलब क्या हो गया, किसी भी चीज़ का हिस्सा। मान लीजिए आपके पास कोई भी चीज़ है, एप्पल है, अब उसमें से आप वन बाई फोर्थ हिस्सा ले रहे हो जैसे खाने के लिए, तो एक पार्ट हिस्सा हमने ले लिया, ठीक है। मार्ट, यहाँ टी लगा दिया, यानी हम बाजार जा रहे हैं, हम बाजार में जाते हैं कोई ना चीज, कोई ना कोई चीज़ को परचेज करने, ठीक है। अभी तो मैक्सिमम कुछ दिन पहले तक लॉकडाउन में सारे बाजार बंद थे। अब यहाँ देखो, यहाँ टी लगाते हैं तो कार्ट, यानी क्या हो गया, कोई गाड़ी, गाड़ी का हम यूज करते हैं, या रथ, रथ उसे कहते हैं जिसको दो घोड़े क्या करते हैं, खींचते हैं। ऐसे नहीं है कि रथ को गधे खींचते हैं या बैल खींचते हैं। कभी आपने रथ को गधे और बैल को खींचते हुए देखा है? नहीं देखा है। हमेशा घोड़े ही खींचते हैं, ठीक है, घोड़े खींचते हैं। आप बहुत पुराने ज़माने में जब हिस्टोरिकल आप मूवी देखते हो तो उसमें लगता है कि बड़े-बड़े अजीब टाइप के जो जानवर हैं वो भी बड़े-बड़े रथ को खींचते हैं, ठीक है ना। तो आपको ये समझ में आ गया। चलिए आप इसको नोट डाउन कीजिए, हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। घर पे रहें, सुरक्षित रहें और पूरी शिद्दत से मेहनत करें। अगला क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, <coughs> लिख लिए तो अच्छी बात है, नहीं तो पॉज करके आप लिख लेना, ठीक है।
अगला क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, जैसे ए एल यहाँ मिसिंग है, यहाँ ई है और यहाँ मिसिंग है, ठीक है। अब इसमें ऑप्शन दिया हुआ है एस टी, ऑप्शन बी दिया हुआ है एल आर, ऑप्शन सी दिया हुआ है टी आर और ऑप्शन डी दिया हुआ है एम आर, ठीक है। अब हमसे आपसे पूछ रहा है कि इस वर्ड में हमें दो अल्फाबेट मिस है, ठीक है। अब पूछ रहा है कि ये दो अल्फाबेट जो मिस है इसमें से कौन ऐसे दो अल्फाबेट को पुट करे कि यह मीनिंगफुल हो जाए, ठीक है। अब एस टी यहाँ पुट करते हैं, एस और टी, तो एल एल्स्टर हमने कभी तो पढ़ा नहीं है, ठीक है, इस प्रकार का कोई वर्ड्स होता ही नहीं है। एल और आर करते हैं तो एलर, ये कोई बहुत ही अजीब नाम लग रहा है जो हमें समझ में नहीं आ रहा है, यानी इस वर्ड्स का कोई मीनिंग नहीं होगा, ठीक है। हम अगर टी आर इसमें पुट करते हैं, अगर यहाँ पे हमने ये टी आर दिया हुआ है, फर्स्ट में टी पुट कर दिया और लास्ट में आर पुट कर दिया, तो हमें अल्टर एक वर्ड्स आ रहा है। अल्टर का मतलब होता है बदल देना, क्या होता है? बदल देना। यानी हमें यह पता लग गया कि यहाँ टी आर पुट कर देंगे तो कोई ना कोई हमारा मीनिंग वर्ड्स आ रहा है। देखिए ये इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन आते हैं इसमें हमें वर्ड्स मीनिंग आनी चाहिए। जो भी वर्ड्स दिया हुआ है ऐसे वर्ड्स आ जाते हैं। आजकल जितने भी क्वेश्चन आते हैं थोड़ा सा डिफिकल्ट आते हैं, क्योंकि वो क्या करता है आपको ऐसे ऐसे वर्ड्स लाता है जो हमें लगता है कि अरे इसको तो हमने कभी सुना ही नहीं है, ठीक है। क्योंकि यह होती है नए नए वर्ड्स आते रहते हैं, सिनोनिम्स होते हैं, एंटीनोम्स होते हैं। अब उसमें क्या करता है कि इसमें हमारे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के उसमें चेंज करते रहता है। तो हमें क्या करना है कि जितने भी वर्ड्स मीनिंग है वो हमें अच्छे से याद होनी चाहिए। इसका मीनिंग से होता है इंग्लिश टू इंग्लिश भी याद होना चाहिए, इंग्लिश टू हिंदी भी याद होना चाहिए, क्योंकि जब तक किसी वर्ड्स का मीनिंग हमें नहीं पता है उसमें अल्फ़ाबेट पुट करने के बाद भी हमें क्या पता है कि इसका मीनिंग्स निकलेगा कि नहीं निकलेगा, ठीक है। इसलिए हमें आपसे एक ही बात कहना है कि आप पूरी शिद्दत से मेहनत करें, घर पे रहें और मेहनत करते रहें, ठीक है। पूरी मेहनत से काम किया गया, आज तक पूरे विश्व में कोई भी असफल नहीं हुआ है, ठीक है। Okay, thank you.